दोस्तो ओम नमेशिवाय श्वागत थे आप लोगों का एक वाथिर से हमारे सिवा अश्रलोजी चैनल पर दोस्तो सच्ची हर्दय से कमेंट वाक्षमी लिखें जै माता दी माता रानी के लिए एक लाइक जरूर करें और हाँ दोस्तो शारदी नवरात्री की आप सभी को हर्दिक सुपकाम नाए दोस्तो नवरात्री का महापर्व नौ देविया अर्थार्थ नौ कन्याओं को समर्पित है कन्या पूजन करने से हमारी समस्ते पीडाये दूर होती और आपको बता दे कि इश्वार माता रानी हाथी के सवारी पर प्रत्वी लोग पर पधारी है और भक्तों के कष्टों को दोर कर रही है जब जब मातारानी हाथी पर सवार होकर आती है धर्ती पर तब-तब फोल खेलते हैं और वर्सा होती तिता हर्याली की उत्पत्ती होती है और जीवन सुखमाई हो जाता है इस वार सारदे नौरातरी बहुत इस चुब और मंगलकारी को दसहरा है बाइस अक्ट्वर को महा अश्ट्मी और टेश अक्टोपर को मुमी कन्या पूढ़न की श्वर किया जाएगा जाता दोस्तों अश्ट्मी और नवीक इन दोनों तथीयों में माता रानी का पूजन करने से कन्या पूजन करने से मा अभय वर्दान करती है खुशियों को वर्दान देती है और घर में जैसे सच्चे रड़े वाले कोमल बक्ती के सभी संक्टों का निवारन माता स्वें करती है मा की उपासन से बिनम्रता का विकास होता है सभी कश्ट दर दरता दुख गरीबी नश्ट हो जाती है नौरात्री में मातारानी का ब्रत और पूजन किया जाता है लेकिन नौरात्री के दरान सबसे ज़्यादा महतो हता है कन्या पूजन का दोस्तों माना जाता है कि ब्रत और उफवाशे मातारानी इतना परसंद नहीं होती जितना कि कन्या पूजन से होती है नौरात्री में छोटी छोटी कन्याओं को मातारानी का शुरूप माना जाता है कन्याओं को भोग लगाया जाता है उन्हें परसंद किया जाता है और बदले में आशिरबाद मांगा जाता है, कन्याओं को परसंद करने के लिए गिप्ट आधी उपहार बेगरे दिये जाते हैं, माना जाते हैं कि अगर कन्याओं को कोई भेंट दी जाए और उसे खुसी-खुसी वे स्विकार कर लें, तो इसका मतलब है माता रानी अर्थार बरदान प्राप्त होता है, नौरातरी में दो साल से लेकर दस साल तक की कन्याओं का पूजन होना चाहिए, अश्टमी अथवा नौमिक को कन्याओं के पैर धोकर भोजन कराना उपहाराद देना स्रेश्ट माना जाता है। दोस्तों कैसे करें श्वागत? दोस्तों कन्याओ तब आप घर में आएं, तब सभी के पेरों को दोल जाए, फिर उसके बाद कन्याओं को किसी साफ जगा पर जमीन पर कपड़ा बिचा कर बैठाना चाहिए, उनके माते पर अच्छत फूल और कुंकं लगाना चाहिए, फिर उसके बाद भोजन ग्रहन करवाना चाहिए, लेकि और जेल में कैदियों के लिए दी जाती है ऐसे में कन्याओं को उनके ठाली में तीन पूरी कभी न दें लेकिन एक दो करके पूरियां दे सकते हैं इससे तीन संख्या बट जाती है दोस्तों कन्याओं को खाना खिलाने के बाद अन्त में कन्याओं के शर पर लाल चुनिदी उढ़ाना चाहिए और भोजन में आपको खीर पूरी हलवा तथा आलू की सबजी छोले बटूरे बगरे की सबजिया खिलाने चाहिए पनीर आद भी खिला जाता है लेकिन भोल से भी लहसन और प्याज का इस्तिमाल कभी न करें अन्ता अनर्थ हो जाएगा अक्सर कई लोग कन्याओं को कुरकुरे का पैकट चिप्स बगरे पैकट खिलाते हैं जो कि ये घोर अनर्थ माना जाता है क्योंकि इसमें लहसन प्याज का इस्तिमाल होता है जिसके कारण आपका ब्रत खंडित हो सकता है मादुरगा क्रोधी तो सकती है जहां आपने नव दिन तक लहसन प्याज का परहेश किया लेकिन आपके एक गलती पूरे ब्रत को खंडित कर सकता है कन्याओं को डंबा बंद कोई भी ऐसी चीज ना दें जिसमें से एक लहसन प्याज होता हो कई चीजे तो ऐसी होती है जो मार्केट में जिसके अंदर लहसन प्याज का इस्तिमाल होता है ऐसा आप कभी मत करना दोस्तों कई लोग कन्या पूजन में खाना घर पर नहीं बनातें और मारकेट से रेडुमेट लाकर खिला देते हैं तथा वहीं दही जलेवी खिलाते हैं जो कि सुब नहीं माना जाता आप दही जलेवी खिला सकते हैं परंतु माता को घर का बना हुआ सुद्ध भोजन ही अतप्री है खासकर नौरात्री के दरान घर में पक्का खाना अवश्य बनाना चाहिए जिसे पूरी हलवा खीर पकोड़े माता रानी बहुत परसंद ही ये चीजे घर का बना पक्का खाना ही कन्याओं को खिलाना चाहिए हमेशा याद रखें कन्याओं को प्लास्टिक के दोने में खाना नहीं खिलाना चाहिए ऐसे वरतन पूजा पाटकले सुद्ध नहीं माने जाते अश्यूब होते हैं कण्याओं को हमेशा स्टिल के वर्तन या फिर पत्ते से बने वर्तन में भोजन कराना चाहिए बहुत ही शुब माना जाता है दोस्तो भोजन कराने के बाद कण्याओं की ठाली में एक लौंग जरूर रखना चाहिए क्योंकि लौंग देवी सकती तगा दुर्गा माता को बहुत प्री है लौंग माता सकती का प्रपीक होता है लौंग शिन दुर्गा का वास होता है लौंग में इन नो दिनों में माता रानी को लौंग का भोग जरूर लगाय जाता है बहुत ही प्री है इसलिए कन्याओं की थाली में चिपचा पेक लहूं ज़रूर रख दे आपका भाग चमक जाएगा मातालक्ष्मी आपके जीवन में धन की कोई भी कमी नहीं होने देंगी आपको बतादे के कन्याओं को उपहार में क्या दे कन्याओं को खुश करने के लिए उनकी थाले में दच्छना डाले ताकि आप घर में संबन्नता बनी रहता धन की कोई भी कमी ना हो कन्याओं को कोई सुन्दर सा गिप्ट दे सकते हैं सास्त्रों में बताया जाता है कि कन्या जितना खुस होती है मातारानी उतना ही जल्दी फल की प्राप्ती प्रदान करती है ऐसे में आप कन्याओं को चाकलेट वाक्ष दे सकते हैं तथा खूबसूरत कपड़े दे सकते हैं याद रहे काले कपड़े ना दे और इस्टील के वर्तन भी गिप्ट के तोर पे दे सकते हैं याद रहे कन्याओं को लोहे का कोई भी समान ना ही देना चाहिए दोस्तों जब कन्या अपने घर के लिए प्रस्थान करे तो उनके जरूर छुए अपने मन में अपनी प्राथना क पूरा करे सच्चे दिल से मांगी हुई मुराद मातारानिय वश्य पूरी करती हैं दोस्तों नौरातरी के दिलों में अगर मिल जाए आपको यह संकेत तो समझो मादूरगा आपके घर में आ चुकी है यह संकेत बताते हैं मादूरगा आश्रवाद आपको प्राप्त जो बोते हैं, अगर वो हरी हरी निकलाए, बड़ी हो जाए घास, तो बहुती शुब माना जाता है, और दोस्तों, जो से निकली हर्याली आपके भविश्य में होने वाले अच्छे और बुरे दोनों का संकेत देती, ये सभी बाते हमारे आने वाले शाल भविश्य को बताते ह आप जो बोई हैं और किशी कारण से नहीं उग पाएं हैं, तो ये संकेत बड़ा मनहूस माना जाता है, कहा जाता है कि नोरातरी में जो अगर जो आप बोई हैं और सूख जाएं, तो ये अच्छा नहीं माना जाता, ये अच्छा संकेत नहीं है, ये साल आपका खराब जान इसलिए माता से आप छमा याचना मांगे भक्तों को अब श्माप कर देती हैं माता रानी दोस्तों यदि जव हरे भरे हो जाते हैं तो यह सुवसंकेत होता है इससे आने वाला समय आपका बहुत ही शुब माना जाता है धनलाब होता है एक रुपे का सिक्का या चांदी का सिक जरूर डाल के रखना चाहिए यह बहुत ही शुब माना जाता है तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग जनी की कन्याओं को भोजन खिलाते समय इन चीजों का विशेश रूप से ध्यान रखेगा कन्याओं को गलती से भी यह चीज़े ना दे और कौन से चीज़े कन्याओं झाल